अब हम पहले से विस्थापन अभिक्रिया के बारे में जानते हैं, जहाँ एक तत्व यौगिक से दूसरे तत्व को विस्थापित कर देता है। जैसे कि यहाँ आयरन ने दूसरे तत्व अर्थात कॉपर को कॉपर सल्फेट विलयन में विस्थापित कर दिया। इस अभिक्रिया को विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। तो जब हम विस्थापन अभिक्रिया की बात करते हैं तो केवल एक तत्व विस्थापित हो जाता है। अन्य प्रकार की विस्थापन अभिक्रिया को देखते हैं। याद करें, एंटासिड जैसे पदार्थ से हम किस प्रकार एसिडिटी का सामना करते हैं। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के बारे में पहले पढ़ चुके हैं। जब हम कॉस्टिक सोडा के विलयन में हाइड्रोक्लोरिक एसिड मिलाते हैं, HCl तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड के अणु आयनों में टूट जाते हैं। आयन अपनी स्थिति में परस्पर परिवर्तन कर लेते हैं, अर्थात हाइड्रोक्साइड आयन हाइड्रोजन आयन के साथ जाता है तथा क्लोराइड आयन सोडियम आयन के साथ जाता है। तो तकनीकी रूप से हम कह सकते हैं क्लोराइड तथा सोडियम आयन एक दूसरे को विस्थापित कर दिया, तो यह द्विविस्थापन हुआ। हम कह सकते हैं निराकरण एक द्विविस्थापन अभिक्रिया है, क्योंकि यहाँ अभिकर्प के बीच आयन का स्थानांतरण हो रहा है। दो विभिन्न परमाणु या परमाणुओं का समूह आयन यहाँ विस्थापित हो रहे हैं। अतः यह द्विविस्थापन अभिक्रिया या डबल Displacement Reaction है। कभी-कभी इसी प्रकार से होता है जब हम समान मात्रा में सोडियम सल्फेट विलयन तथा बेरियम क्लोराइड के विलयन को मिलाते हैं, हमें बेरियम सल्फेट प्राप्त होता है, जिससे सफेद पदार्थ के रूप में अवक्षेप या प्रेसिपिटेट प्राप्त होता है, जो जल में अघुलनशील होता है। इसे अवक्षेपण अभिक्रिया या प्रेसिपिटेशन रिएक्शन भी कहते हैं। तो इस अवक्षेपण अभिक्रिया में क्रियाशील अणु आयन का स्थानांतरण करते हैं। देखिए, सल्फेट तथा क्लोराइड के आयन ने परस्पर स्थानांतरण किया। कुछ इसी प्रकार से समान मात्रा में बेरियम क्लोराइड के विलयन को सोडियम सल्फेट के विलयन में मिलाने पर भी होता है। Na2SO4 plus BaCl2 equal to BaSO4 plus NaCl हमें बेरियम सल्फेट प्राप्त होता है, जो कि सफेद पदार्थ का अवक्षेप बनाता है, जो कि जल में अघुलनशील है। इस प्रकार की अभिक्रिया को अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं। इस अवक्षेपण अभिक्रिया में क्रियाशील अणु अपने आयन स्थानांतरित करते हैं। देखिए, यहाँ सल्फेट तथा क्लोराइड के आयन में स्थानांतरण हुआ। अतः याद रखें, द्विविस्थापन अभिक्रिया में दो विभिन्न अणु या अणुओं का समूह आयन विस्थापन करते हैं, अर्थात हाइड्रोक्साइड आयन हाइड्रोजन के साथ जाता है तथा क्लोराइड सोडियम के साथ जाता है। तो तकनीकी रूप से हम कह सकते हैं, क्लोराइड तथा हाइड्रोक्साइड ने एक दूसरे को विस्थापित कर दिया। अब हम विस्थापन अभिक्रिया में कुछ असमंजस में जाते हैं, जब केवल एक तत्व यौगिक से दूसरे तत्व को स्थानांतरित करता है, विस्थापन अभिक्रिया होती है। उदाहरण के लिए, इस अभिक्रिया में आयरन ने कॉपर सल्फेट के विलयन से कॉपर को विस्थापित कर दिया तो केवल एक बार ही विस्थापन या सिंगल डिस्प्लेसमेंट हुआ, जो कि कॉपर का था।